So hello guys, welcome back to second part of quadratic equation. Okay, first part में हम लोगों ने सारे क्वेश्चन वो कवर किया है जिसमें हम लोग ये बता सकते हैं कि ये इक्वेशन का जो फॉर्म दिया हुआ है वो क्या Quadratic equation का स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। ओके, उसी पे बेस्ड अब हम लोग आज नया क्वेश्चन को कवर करते हैं जो कि थ्योरी बेस्ड आए हुए हैं। जैसे बोल रहा है कि इसमें क्वेश्चन में आप लोगों की एक्सरसाइज 4.1 में है ये क्वेश्चन कि represent the following situation in the form of quadratic equation. ठीक है, आप लोगों को ये जो जितना थ्योरी दिया हुआ है इसको किस फॉर्म में लाना है, आप लोगों को लाना है standard form of quadratic equation लाना है। ओके, तो सबसे पहले पढ़ते हैं क्वेश्चन में क्या लिखा है। The area of a rectangular plot is 528 metre square. ठीक है, मतलब क्या बोल रहा है कि एक हमारे पास क्या है, रेक्टेंगुलर प्लॉट है। ठीक है, ये रेक्टेंगुलर प्लॉट है और इसका एरिया कितना दिया है, बोल रहा है 528, मतलब इसके अंदर का एरिया जो है वो कितना है, 528 मीटर स्क्वायर। इसका मतलब समझ रहे हैं, 528 मीटर स्क्वायर क्या है, ये देखो, ये जो अंदर का जो एरिया है ये, ठीक है, ये पूरा एरिया कितना है, 528 मीटर स्क्वायर। अब सुनो, उसके बाद क्या बोला है, the length of the plot is one more than the twice its breadth. ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है, एक होता है लेंथ और एक होता है आप लोगों का ब्रेड्थ। ठीक है, तो इसने बोला है कि जो आपका लेंथ है, जो आपकी लेंथ है वो ब्रेड्थ का, जो भी ब्रेड्थ होगी आपकी उसके डबल से एक ज़्यादा है, ऐसा बोल रहा है। अब सबसे पहले जब भी किसी के ऊपर ऑपरेशन लग रहा है तो उसको पहले कुछ भी मत मानिए उसका, ठीक है, तो इसको कुछ मत मानिए क्योंकि इसमें ऑपरेशन लग रहा है ना, बोल रहा है कि ये इससे डबल से एक ज़्यादा है, तो इसको कुछ मत मानिए, इसको मान लीजिए। तो मान लो कि let the breadth, क्योंकि ब्रेड्थ से ही हम लोग लेंथ को डिनोट कर रहे हैं ना, तो ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगुलर प्लॉट, ठीक है, इसका ब्रेड्थ को मान लो आप लोग x। ठीक है, मान लो कि आप लोगों की जो ब्रेड्थ है वो क्या है, x है। तो इससे क्या होगा कि अगर मैं कंडीशन को अब इसके ऊपर अप्लाई कर सकता हूँ, क्या बोल रहा है कि आपकी जो लेंथ है प्लॉट की, ठीक है, वो वन मोर है, मतलब एक ज़्यादा है, किससे ज़्यादा है, ब्रेड्थ के डबल से। मतलब कि क्या बोल रहा है कि जैसे मान लो कि मैं साइड में बता दूं कि मान लो ये जो लेंथ है आप लोगों की, जो ब्रेड्थ है, जो ब्रेड्थ का डबल से एक ज़्यादा है, ठीक है, ब्रेड्थ की डबल से एक ज़्यादा है, वही बोल रहा है ना कि the length of the plot, length of the plot is one more, एक ज़्यादा है, किससे, ब्रेड्थ के ट्वाइस से, ब्रेड्थ के ट्वाइस से। ठीक है, तो मैंने अभी ब्रेड्थ को x माना हो तो क्या आप लोग लेंथ को 2x + 1 मान सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, so the length become 2x plus 1। क्यों, फिर से देखो, क्योंकि आपकी जो लेंथ है, आपकी जो लेंथ है वो ब्रेड्थ को मैंने x माना हूँ तो उसके डबल से एक ज़्यादा है, इसलिए x plus 1, ठीक है। अब देखो आप लोगों को पता है कि एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर प्लॉट आप लोगों को दिया हुआ है, एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर प्लॉट, ठीक है, उसका एरिया कितना दिया है भैया आपके पास, 528 मीटर स्क्वायर दिया हुआ है ना, ठीक है, दिया है तो वेरी गुड। अब आप लोग के नाउ अब हमको क्या पता करना है, लेंथ, सबसे पहले इसको रिप्रेजेंट करना है किस फॉर्म में, Quadratic equation के फॉर्म में। तो देखो आप लोगों को पता रहना चाहिए कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, ठीक है, ये होता है लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ, ठीक है, लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ। अभी आप लोगों की लेंथ क्या दी हुई है, 2x plus 1, 2x plus 1 दी है ना, ठीक है, और ब्रेड्थ कितनी दी हुई है आप लोगों की, x दी हुई है, ठीक है, और एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना दिया हुआ है, मतलब प्लॉट का, ये दिया हुआ है 528, ठीक है, 528 दिया है। अब देखो इसका मल्टीप्लाई इससे, वही वाली बात हो गई, ये हो गया 2x का स्क्वायर और x का मल्टीप्लाई 1 से, तो ये x, ठीक है, इक्वल्स टू 528। अगर इसको हम इक्वेशन बनाना चाहें तो ऐसा लिख सकते हैं क्या, 2x square plus x, और इसको इधर बुला लिए तो माइनस का 528, ठीक है, ये हो गया माइनस, इसमें इक्वल में 0 हो गया। अब इससे पता चल रहा है कि ये किस फॉर्म में है, Quadratic equation के फॉर्म में है ना, तो क्या लिख सकते हैं, it is of the form x square plus b x plus c equals to 0। तो क्या लिख सकते हैं, therefore the given equation is a quadratic equation. Quadratic equation है कि नहीं? बहुत इजी क्वेश्चन था यार, ठीक है, कितना इजी था, ठीक है। क्या बोला मैंने कि सबसे पहले आप लोगों को क्या बोला है कि ये रेक्टेंगुलर प्लॉट है जिसका एरिया 528 मीटर स्क्वायर है, और बोल रहा है कि the length, जो भी लेंथ है आपकी, बोल दिया है कि लेंथ जो भी है, तो अभी उसको डायरेक्ट मत लिख देना कि लेंथ को एक्स मान लिए, ऐसे में गलत हो जाएगा। इसलिए क्या लिखना है, the length of the plot is one more, एक ज़्यादा है, अभी पता है नहीं है किससे ज़्यादा है, किससे ज़्यादा है, तो ब्रेड्थ के डबल से, ब्रेड्थ के डबल से एक ज़्यादा है, तो इसीलिए तो मैंने 2x plus 1 लिखा और बाकी के प्रोसेस किया। अब देखो अगर हम लोगों को we need to find the length and breadth of the plot, और एग्जैक्ट पता करना है कि इसका लेंथ और ब्रेड्थ कितनी है, तो इसको आगे सॉल्व करना पड़ेगा। पर अगर आप लोगों को रिप्रेजेंट करना रहता है तो बस यहाँ तक लिख सकते हैं, ठीक है। और आगे इसको सॉल्व करना है तो आप लोग क्या करना पड़ेगा, इसमें फैक्टराइज करना पड़ेगा, और फैक्टराइज करके आप लोग लेंथ और ब्रेड्थ पता कर सकते हैं, ठीक है। फैक्टराइज करना हो तो हम कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अभी अगर आप लोगों को इस क्वेश्चन को इतना ही सॉल्व करना है क्योंकि इसमें रिप्रेजेंट करना था। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, इसका क्या करते हैं, लेंथ और ब्रेड्थ पता करने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है।
तो देखिए अब हम लोगों को अगर Quadratic equation का स्टैंडर्ड फॉर्म चेक करना है तो बस यहाँ तक क्वेश्चन को सॉल्व करें। तो चलिए गाइस एक नया क्वेश्चन लेते हैं। इसमें भी आप लोगों को इस थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन को पढ़ना है और उसके बाद इसका जो भी इक्वेशन बनता है उसको चेक करके बताना है कि वो Quadratic equation है या नहीं है। अब देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, the product of two consecutive positive integer is 306, we need to find the integer. Okay, तो सबसे पहले देखो कि आप लोगों को क्या करना है, कंसेक्यूटिव नंबर क्या होते हैं ये पता करना है, ठीक है, कंसेक्यूटिव नंबर, ठीक है। तो देखो मैं पहले कंसेक्यूटिव नंबर के बारे में पहले बताता हूँ। अगर कंसेक्यूटिव नंबर आप लोगों को बोला है तो आप लोग क्या करेंगे, जैसे कि अगर मैंने बोला 10 है तो इसका कंसेक्यूटिव नंबर क्या होगा 11, 11 का 12, मतलब एक के बाद एक आने वाले नंबर को क्या बोलते हैं हम लोग, कंसेक्यूटिव नंबर बोलते हैं, ठीक है। जैसे मान लो कि अगर हमारा एक नंबर x है तो उससे एक ज़्यादा, मतलब दूसरा नंबर क्या होगा x plus 1। कब, जब कॉन्सेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर की बात करें, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा कॉन्सेक्यूटिव नंबर वो नंबर होता है जो एक के बाद एक आए, ठीक है। तो ये क्या हो गया, जैसे पहला नंबर x है तो उसके बाद आने वाला नंबर क्या होगा x plus 1, ठीक है, ठीक। तो जैसे कि हम लोग मान लेते हैं यहाँ पे कि लेट, ठीक है, इसको साइड में कर देते हैं, मानो कि हम लोगों को क्या बोला है, the product of two consecutive positive integer. तो मान लो कि let the first, हम लोग को दो चाहिए ना, तो first consecutive number be x, वो क्या है x, and the second consecutive number is x plus 1। मैंने क्या बोला, कॉन्सेक्यूटिव नंबर वो नंबर होता है जो क्या हो, किस में हो, आप लोगों का क्या होना चाहिए कि एक के बाद एक आने वाला, वही नंबर को क्या बोलते हैं, कॉन्सेक्यूटिव नंबर, ठीक है। अब हमारे पास एक नंबर x है, दूसरा नंबर क्या है y, x plus 1। अब बोल रहा है इनका प्रोडक्ट करो, तो मैंने आप लोगों को बता के रखा है कि प्रोडक्ट मतलब क्या होता है, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई और सम मतलब प्लस, ठीक है। तो इनका प्रोडक्ट, तो एज पर क्वेश्चन, ठीक है, तो इनका प्रोडक्ट करो बोल रहा है, मतलब कि क्या हो गया, x का मल्टीप्लाई किससे करो, x plus 1 से करो, ठीक है, x का मल्टीप्लाई x plus 1 से करो, तो प्रोडक्ट करने में वो आंसर क्या मिलेगा बोल रहा है 306 मिलेगा, ठीक है, 306 मिलेगा। चलो ठीक है, प्रोडक्ट कर देते हैं। तो x का मल्टीप्लाई x से किया तो ये क्या हो जाएगा x square, x का मल्टीप्लाई 1 से किया तो ये क्या बन जाएगा x is equals to 306। Okay, अब देखो अब क्या कर सकते हैं, ये एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और इसको इस साइड बुलाएंगे तो -306 is equals to 0। तो इस थ्योरी बेस्ड वाले क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इनकी जो गिवन इक्वेशन आ रही है, जो आ रही है वो क्या हो रही है, एक स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रही है। तो ये क्या लिख सकते हैं, it is of the form of, it is of the form of, कौन से फॉर्म में है, x square plus b x plus c equals to 0, और इस फॉर्म में है, इसलिए क्या हो रहा है, therefore the given equation is quadratic equation। ये क्या है, एक Quadratic equation है। अब देखो भैया, यहाँ पर अगर आप लोगों को इंटीजर फाइंड करना है तो इसको क्या करना पड़ेगा, इस इक्वेशन को क्या करना पड़ेगा, फैक्टराइज करना पड़ेगा। देखो फैक्टराइज करोगे तभी इसके क्या मिल सकते हैं, इंटीजर मिल सकते हैं। आप बोलो तो मैं फैक्टराइज भी करके बता दूंगा, ठीक है, कि वो इंटीजर क्या हो सकते हैं, ठीक है। पर अभी हम लोगों को क्वेश्चन में क्या बोला था, रिप्रेजेंट the following statement, जो भी है उन लोगों को क्या बनाना है, आप लोगों को Quadratic equation पता करना है उससे कि वो स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रहे हैं, सेटिस्फाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चाहो तो मैं इसको फैक्टराइज करके भी बता सकता हूँ कि वो नंबर क्या होंगे। तो चलो आप लोगों के लिए अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका इंटीजर भी पता करके बता दूं कि वो कौन सी, तो चलिए देखिए, ठीक है नाउ, ठीक, जिसको पता करना है। बाकी क्वेश्चन को हम लोग को जहाँ पर तक पूछा था वो यहीं पे ख़त्म हो जाता है। अब देखो x square plus x minus 306 equals to 0। अब मैंने क्या बोला है, फैक्टराइज करना है, तो ये नंबर और ये नंबर को देखो, तो देखो 306 का मल्टीप्लाई 1 से किया तो ये होता है 306। अब ऐसे दो नंबर सोचो जिसका मल्टीप्लाई करो तो 306 आए और प्लस माइनस करो तो 1 आए। तो आप लोग देखो इस 6 को अकॉर्डिंग से देखो, देखो ना कोई भी नंबर का अगर आप लोगों को फैक्टर पता करना है तो आप ये लास्ट वाले नंबर को देखो। अब कौन से नंबर हैं ऐसे जिनका मल्टीप्लाई करने में क्या आता है, 6 आता है। तो देखो एक तो नंबर क्या है 2 और 3, ठीक है, और एक क्या होता है 8 और 7, ठीक है। तो अगर मैं मान लो 12 और 13 का मल्टीप्लाई कर दूँ, 12 और 13 का, तो ये नंबर नहीं आ रहा है 306 के लिए, ठीक है। पर मैं अगर मान लो 18 और 17 का मल्टीप्लाई कर दूं तो ये आ रहा है 306, और इन दोनों को माइनस करने पे भी आंसर आ रहा है, क्या आ रहा है, 1 आ रहा है, ठीक है। तो मुझे दो फैक्टर मिल गए, एक क्या मिला है 18 और एक मिला है 17। अब यहाँ पे क्या चाहिए, प्लस, इसलिए बड़े नंबर के सामने प्लस, एक्स का वेरिएबल है तो, ठीक है। और अगर ये प्लस है तो इसको मैं प्लस नहीं रख सकता, नहीं तो जुड़ के तो फिर तो ज़्यादा हो जाएगा ना, हमको तो 1 चाहिए, इसलिए इसको क्या करना पड़ेगा, माइनस में रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक्स स्क्वायर जैसे का वैसा, अब उसके बाद देखो ये प्लस का 18x और माइनस का 17x और ये माइनस का 306 इक्वल्स टू 0। अब देखो ये दोनों को सॉल्व करो, ये दोनों को सॉल्व करो, तो ये क्या हो गया, x common लिए तो यहाँ पे क्या बचा x plus 18। और मैंने एक बार बार बताया है कि x plus 18 यहाँ बचा है तो जो भी बचता है उसको यहाँ पर एग्जैक्ट लिख दो, ठीक है। और प्लस माइनस माइनस जो सामने नंबर है वही कॉमन, तो आप लोगों का एक मिलेगा x plus 18 और एक मिलेगा x minus 17, ठीक है, मिला ना x plus 18 और x minus 17, ठीक। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो तो यहाँ क्या लिखते हैं, सो फैक्टर्स, हमारे फैक्टर्स क्या मिले, फैक्टर्स are एक है x plus 18 और एक क्या है x minus 17, ठीक है। तो हम लोग इसको अब क्या कर लेते हैं, जीरोस निकाल लेते हैं। तो x plus 18 equals to 0 और x minus 17 equals to 0। तो ये क्या होगा, x minus 18 एक होगा और दूसरा क्या होगा, x equals to 17, ठीक है। तो हमारे वो कॉन्जिक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर कौन से हैं ये पता कर लेते हैं, ठीक है। तो जो माइनस की वैल्यू आती है ना इसको छोड़ दिया करना, ठीक है, माइनस की वैल्यू आती है उसको छोड़ दिया करो और ये प्लस वाली को लो, ठीक है। तो एक कॉन्जिक्यूटिव नंबर क्या था हमारा x और दूसरा क्या था x plus 1, हमारी फर्स्ट कॉन्जिक्यूटिव नंबर था और ये क्या था हमारा सेकंड कॉन्जिक्यूटिव नंबर। तो x की वैल्यू कितनी है 17, तो दूसरा वाला क्या होगा 17 प्लस 1, ये हो गया 18। तो यही दो नंबर हैं जिनका मल्टीप्लाई करने से 306 आता है और प्लस माइनस करने से ये आता है, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों को सारे क्वेश्चन को करना है सॉल्व, एक दो बार इसको रिपीट करके देखिए आप, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं इस क्वेश्चन की। क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है। देखो क्या बोला है, a train travel a distance of 480 kilometre, मतलब आप लोग को साफ साफ पता चल रहा है कि टोटल डिस्टेंस कितना है 480 किलोमीटर, ठीक है। एट अ यूनिफॉर्म स्पीड, मतलब एक समांतर चाल पे चल रही है, मतलब एक, ठीक है, यूनिफॉर्म स्पीड में। If the speed has been 8 kilometre less, मतलब अगर उसकी स्पीड 8 किलोमीटर पर घंटे क्या हो जाए, कम हो जाए, तो इस वजह से उसको जो डेस्टिनेशन पॉइंट पे पहुंचना है वहां पर कितना टाइम लगेगा, 3 घंटे ज़्यादा लगेंगे, मतलब वो 3 घंटे ज़्यादा लगेगा उसको, ठीक है, उस डिस्टेंस को कवर करने के लिए। तो आप लोगों को पता करना है कि वो ट्रेन की स्पीड क्या है। सबसे पहले क्या बोला है क्वेश्चन में कि आपको जो डिस्टेंस दिया गया है वो कितना है, 480 किलोमीटर, ठीक है। एक यूनिफॉर्म स्पीड से जा रही है आपकी ट्रेन, पर अगर आपकी ट्रेन की स्पीड 8 किलोमीटर कम हो जाए, 8 किलोमीटर पर घंटे कम हो जाए, पर आवर कम हो जाए, तो इसकी वजह से आपको 3 घंटे ज़्यादा लगेंगे कहाँ पे, उस डिस्टेंस को कवर करने पे। तो आपकी स्पीड क्या है ट्रेन की, ये पता करते हैं। तो ठीक है, चलो मान लो, let us consider, हम कंसिडर करते हैं ठीक है, कि मान लो कि हमको स्पीड नहीं पता है ट्रेन की, ठीक है, तो हम लोग कहते हैं कि the speed of the train, इसको कुछ मानना पड़ेगा ना हमको, क्योंकि हमको पता ही नहीं है कि वो क्या है, तो इसलिए हम लोग बोलते हैं कि x kilometre per hour, ठीक है। क्या बोले हम लोगों ने, x kilometre per hour. आप एक बात बताओ, एंड टोटल डिस्टेंस कितना है हमारा, टोटल डिस्टेंस कितना है अपने पास भैया, ये है अपने पास 480 किलोमीटर, ठीक है, 480 किलोमीटर ये हमारे पास डिस्टेंस है। अब एक बात बताओ, हमारे पास स्पीड पता नहीं है हम लोगों को, और हमारे पास क्या है, डिस्टेंस दिया हुआ है। तो हम लोगों ने शायद फिजिक्स में कोई एक फार्मूला पढ़ा है क्या कि speed is equals to distance, ठीक है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है, शायद ये पढ़ा है हम लोगों ने। ओके, तो मान लो हमारे पास अभी हमने किस किस की बात किया है, स्पीड और डिस्टेंस की, तो हम लोग इसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं फार्मूले। तो फार्मूले में क्या चेंज आ जाएगा, टाइम को इधर ला लेते हैं और क्या कर देते हैं, डिस्टेंस अपॉन स्पीड कर देते हैं ना। ये अपन लोगों ने फिजिक्स में पढ़ा है हुआ है, ये टाइम जो होता है डिस्टेंस और स्पीड के इक्वल होता है, ठीक है। ओके, तो मान लो कि हम लोग का दो केस बनाएंगे, क्यों? क्योंकि सबसे पहले एक ट्रेन की स्पीड पता करना है कि वो कितनी स्पीड से जा रही है, और दूसरा केस में ये होगा कि आपकी स्पीड अगर 8 किलोमीटर पर घंटे पर आवर क्या हो जाए, कम हो जाए तो क्या होगा, ठीक है। तो मान लो हम लोग अगर पहला टाइम मान लें कि हमारी जो टाइम है केस वन में, ठीक है, केस वन में ये मान लो कि आपका टाइम जो है 480 किलोमीटर को x की स्पीड से पहुंचा रहा है, ठीक है। ये हमारी क्या हो गई, पहली कंडीशन हो गई कि 480 को किस स्पीड से पहुंचा रहा है, x की स्पीड से पहुंचा रहा है। पर अगर हम दूसरी कंडीशन को देखें, एस पर सेकंड कंडीशन, ठीक है, एक बार और समझाएंगे हम इसको। सेकंड कंडीशन, हमारी सेकंड कंडीशन में क्या बोला है कि हमारी ट्रेन की स्पीड कितनी कम हो गई है, 8 किलोमीटर। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि स्पीड ऑफ ट्रेन क्या हो गई है, स्पीड ऑफ ट्रेन अब क्या हो गई है, कम हो गई है। कितनी हो गई है, तो टोटल स्पीड थी x, उससे कितनी कम हुई है, 8 कम हुई है, तो x minus 8 लिख सकते हैं, और यहाँ पर किलोमीटर पर आवर, ठीक है, एकदम इजी तरीके से। अब उसके बाद क्या हो गया, अगर हम इसका क्या निकाल लें, टाइम निकाल लें, टाइम सेकंड टाइम निकाल लेते हैं, तो टाइम 2, तो डिस्टेंस तो सेम रहेगा ना, टाइम 2 के लिए भी यही होगा ना, डिस्टेंस का फार्मूला डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, ठीक है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस क्या है अपने पास 480, और हमारी स्पीड क्या है अभी x minus 8, ठीक है। तो इसको हम क्या मान सकते हैं, सेकेंड इक्वेशन। सेकेंड मतलब ये देखो, सबसे पहले क्वेश्चन में क्या बोला था कि आपकी ट्रेन की स्पीड अगर नॉर्मल चले तो नॉर्मल चलेगी तो हम लोग कितना टाइम ले रहे हैं, और अगर आपकी स्पीड 8 किलोमीटर कम हो जाए तो कितना स्पीड लगेगा। तो सबसे पहले मैंने क्या माना कि हमारी नॉर्मल स्पीड जो होगी, स्पीड ऑफ ट्रेन होगी, वो x kilometre होगी, और डिस्टेंस कितना कवर कर रहा है, 480 किलोमीटर, ठीक है। तो मैंने सीधा साफ टाइम के हिसाब से डिस्टेंस अपॉन स्पीड का फॉर्मूला लगा के 480 अपॉन x लिख दिया, ठीक है। मतलब सोचो ना कि ये टाइम है, ये डिस्टेंस है, ये स्पीड है, यही फार्मूला को तो, और इसमें चेंजेस क्या था, ये फार्मूला कोई दूसरा थोड़ी ना है, टाइम को यहाँ भेज दिया और स्पीड को यहाँ भेज दिया, वही तो फार्मूला है, ठीक है। तो हमारा पहला टाइम, जब हमारी ट्रेन की स्पीड कोई में चेंजेस नहीं आ रहा था तब की स्पीड है ये, तब का टाइम है ये, तब कितना टाइम ले रहा है ये बताएगा। जब हमारी ट्रेन की स्पीड कम हो गई तो कितना टाइम लेगा, इसलिए मैंने दोनों को अलग अलग टाइम दे दिया, एक को T1 और एक को T2, ठीक है, ओके। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको सॉल्व कर देते हैं। अब देखो मैंने क्या किया, ये टाइम 1 और टाइम 2 निकाल लिया। अब क्या हुआ कि आपकी जो ट्रेन है उसकी स्पीड 8 किलोमीटर पर घंटे कम हुई, इसकी वजह से टाइम कितना ज़्यादा लगा है, 3 घंटे ज़्यादा लगा है। तो बस इसको ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं लेना है, बस अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या करना है आप लोगों को, बस आप लोगों को जो ट्रेन की स्पीड कम हुई है, ट्रेन की स्पीड कम हुई कितनी हुई, x minus 8, उसको माइनस कर देना है इससे, किससे, 480 अपॉन x, ठीक है। और इन सब की वजह से कितने घंटे ज़्यादा लगे हमको, 3 घंटे ज़्यादा लगे, बस इसको ऐसा लिख देना है, ठीक है। तो इसको करेंगे सॉल्व तो क्या होगा, दोनों से 480 कॉमन ले लो, 480 कॉमन ले लिए तो अंदर क्या बचेगा, 1 upon x minus 8 upon 1 upon x is equals to 3, ठीक है, ओके। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, क्रॉस कर लो, तो ये 480, अब इसको सॉल्व करो तो x 1 जा x और इसका मल्टीप्लाई इधर तो x minus 8। अब यहाँ ब्रैकेट क्यों लगाया हूँ, थोड़ी सी कॉमन सेंस लगा लेना क्योंकि यहाँ पे माइनस है, ठीक है, नहीं तो आंसर गलत कर दोगे। और x का मल्टीप्लाई x minus 8 से होगा तो इक्वल में क्या मिलेगा, 3 मिलेगा। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं तो 480 जैसे का वैसा, अब ये x का x, ये माइनस का x minus minus plus का 8, ठीक है, अपॉन में x का मल्टीप्लाई x से हुआ तो x square और x का मल्टीप्लाई 8 से हुआ तो 8x is equals to 3। अब देखो ये plus x minus x cut जाएंगे, ठीक है, तो ये क्या हो गया 480। अब देखो 8 का 8 ऊपर बचा, अब ये क्या है x square minus 8x, ठीक है, is equals to 3। अब क्या कर सकते हैं, देखो ये तो ये जो है 480 का मल्टीप्लाई अब किससे हो सकता है, 8 अपॉन एक्स स्क्वायर।
Minus 8x। अब यहाँ मल्टीप्लाई है तो यहाँ पे ये मत सोचना कि इसका मल्टीप्लाई इससे हो जाए, नहीं होता, ये इसको इस साइड भेज दो, तो ये 480 मल्टीप्लाई बाय 8 तो इधर ही रहेगा, ये 3 के साइड क्या चले जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस 8x, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस 8x। अब देखो क्या करना पड़ेगा, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। 8 0 0, 8 8 64 और 8 4 32, 32 और 6 कितना होता है 38, is equals to 3 का मल्टीप्लाई एक्स से करो तो 3x square और 3 का मल्टीप्लाई 8 से करो तो 8 3 ज़ा 24x। अब इसको क्या कर लोगे, इक्वेशन के फॉर्म में जमा लो, तो 3x square minus का 24x और ये उस साइड गया तो माइनस हो जाएगा, तो 3840 इक्वल्स टू 0। अब यहाँ पर किसी के कुछ समझ नहीं आ रहा है, मतलब उसका मैथ्स का कैलकुलेशन वीक है, ठीक है, बाल खुजाने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो लिख सकते हैं हम लोग which is the required quadratic equation, ठीक है। और सुनो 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 सुनो, कुछ कुछ बच्चे क्या होते हैं फट से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उसके बाद जाके क्या करते हैं, पीछे जाके देखते हैं आंसर कि अरे बन सही है कि नहीं। तो ठीक है, जो चेक करने वाले हैं उन लोगों के लिए बता देता हूँ कि ये जो 3x square minus 24x है माइनस 3840 है, इसमें से मैं अगर 3 कॉमन ले लूँ तो ये क्या होगा, एक्स स्क्वायर ये 8x minus 1280, 3 common ले लिया इक्वल 0, तो ये उधर चले जाएगा तो x square minus 8x minus 1280 equal 0। ये इस फॉर्म में आप लोगों की बुक में पीछे आंसर दिया होगा, पर अगर आप यहाँ तक भी छोड़ते हैं तो ये सही है क्योंकि ये भी एक Quadratic equation का फॉर्म है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को ट्रेन की स्पीड लेना है जब कोई भी कंडीशन अप्लाई नहीं हो रही, तो सीधा सा आप लिखो कि 480 किलोमीटर का डिस्टेंस है और उसके साथ स्पीड हमारी x है, ठीक है, नॉर्मल चीज़। अब दूसरे में कंडीशन अप्लाई हो रहा है तो आपकी स्पीड डिस्टेंस तो जैसे कि वैसे रह रही है, पर आपका स्पीड में क्या आ रहा है, चेंजेस आ रहा है, स्पीड आपकी क्या हो रही है, कम हो रही है, 8 कम हो रही है, ठीक है। तो उसको हमने लिख दिया। अब इसको इससे बस क्या है, माइनस करना है। इस दोनों को माइनस करने में हमको टाइम कितना ज़्यादा लग रहा है, 3 घंटा ज़्यादा लग रहा है, इसलिए हमने क्या लिख दिया है, 3 लिख दिया। उसके बाद इसको सॉल्व करोगे आप लोग और उसके बाद आंसर लिख सकते हैं। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। चलिए एक और क्वेश्चन है आपकी एक्सरसाइज का। देखो इसमें क्या बोला है कि रोहन की मम्मी की एज रोहन से 26 ईयर ज़्यादा है, ठीक है, ठीक है। क्या बोल रहा है कि रोहन की जो भी एज होगी, मान लो कि रोहन की एज क्या है, let the present age of Rohan, ठीक है, क्योंकि प्रेजेंट की बात हो रही है, प्रेजेंट एज ऑफ रोहन, मान लो कि उसकी एज आप लोगों को पता नहीं है तो इसीलिए क्या मान लिए, एक्स मान लिए, ठीक है। तो उसकी मम्मी की एज उससे कितनी ज़्यादा है, उसकी एज से कितनी ज़्यादा है ये बताओ, उसकी एज से 26 ईयर ज़्यादा है, तो क्या लिखेंगे, Rohan's mother's प्रेजेंट एज क्या हो जाएगी, उनकी प्रेजेंट एज हो जाएगी उससे 26 साल ज़्यादा, मतलब वो x है तो उससे 26 ईयर ज़्यादा, ठीक है। ये सोचो अगर वो x year का है तो ये क्या होगा, x plus 26 years की होंगी, ठीक है। ये नॉर्मल सी चीज़ है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है इसमें, क्या बोल रहा है, the product of their ages, ठीक है, इनके जो एज का प्रोडक्ट है 3 साल, मतलब जैसे मान लो ये प्रेजेंट है तो इससे 3 साल गए, ठीक है। तो मान लो कि यहाँ पर रोहन क्या है, x है, और उसकी मम्मी क्या है, x plus 26 है, ठीक है। तो 3 साल आगे जा गए, तो मैंने क्या बोला, 3 साल आगे जाना मतलब क्या होता है कि रोहन कितने साल का हो गया, x plus 3, क्योंकि 3 साल आगे गए, और उसकी मम्मी कितने चले गई, x plus 26, ठीक है। उसकी मम्मी कहाँ गई है, x plus 26, और 3 बढ़ेगा तो कितना हो जाएंगी, x plus 29। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम लोग कि आफ्टर 3 ईयर, 3 साल बाद क्या होगा, आफ्टर 3 इयर्स रोहन की एज क्या हो जाएगी, रोहन्स एज, ठीक है। देखो रोहन पहले कितने का था, x, तो इधर जाके क्या हो गया, x plus 3, ठीक है। एंड रोहन्स मदर्स एज में क्या चेंज आया, मदर्स एज कितनी हो गई भैया, x plus 29। तो बस इनका प्रोडक्ट बोला है, इनका प्रोडक्ट, ठीक है। इनका प्रोडक्ट क्या है, तो x plus 3 और x plus 29, इन दोनों का प्रोडक्ट ही कितना है बोल रहा है, 360, ठीक है। इन दोनों का प्रोडक्ट ही 360 है एज पर क्वेश्चन, ऐसा लिख लेना, ठीक है, एज पर क्वेश्चन कि इनका प्रोडक्ट ही कितना है, 360 है। तो चलो सबसे पहले इसको कर लेते हैं सॉल्व। x का मल्टीप्लाई x से हुआ तो कितना हो जाएगा, x square. x का मल्टीप्लाई 29 से हुआ तो कितना होगा, 29x। अब 3 का मल्टीप्लाई x से हुआ तो 3x। अब 3 का मल्टीप्लाई 29 से हुआ तो कितना होगा, 87, और is equals to 360। अब देखो इसको अरेंज कर लेते हैं, तो ये क्या हो गया, एक्स स्क्वायर 2, इसको जोड़ेंगे तो 32 का x, अब ये प्लस का 87। अब इसको इस साइड बुला लो क्योंकि ये इसकी फैमिली वाला है, तो बुला लिए, 360 इक्वल्स टू 0 है, ठीक है, एकदम नॉर्मल सी चीज़ है, ठीक है। तो अब ये एक्स स्क्वायर जैसे का वैसा प्लस 32x जैसे का वैसा, और इसको माइनस कर दो कितना होगा, 273। तो ये हो गया ना, ऐसा बोल सकते हैं ना कि which is the required quadratic equation, ठीक है। Quadratic equation मिल गई ना, उसकी क्या एज है वो सब पूछता रहता तो हम वो भी करते। तो देखो सबसे पहले क्या बोला था, रोहन की एज क्या थी, x मान लिया, तो उसकी मम्मी उससे 26 साल ज़्यादा थी, इसलिए क्या हो गया x plus 26, ठीक है। अब मैंने बोला प्रेजेंट से, देखो प्रेजेंट से 3 साल, तो मैंने क्या बोला था कि अगर 3 साल किसी की एज ले जाते हैं तो बढ़ाना पड़ता है, तो इसको भी 3 साल बढ़ा, इसको भी 3 साल बढ़ा, तो 26 थी उसमें 3 जोड़ा तो 29, मतलब आफ्टर 3 ईयर्स उसकी एज क्या हो गई x plus 3 और उसकी मम्मी की x plus 29। अब देखो इन दोनों को क्या करना था, सिर्फ मल्टीप्लाई ही तो करना था, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर 360 था, बस इससे इक्वेशन मिल गई। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। और अब इस वीडियो में हम यहीं तक रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे solution of a quadratic equation by factorization. तो जो भी डाउट हो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है। Thank you so much.